अगर आप डेली डेली वही पुराने नाश्ता खा खा कर हो चुके हैं बोर और कुछ नया टेस्टी बनाना चाहते हैं तो ये ब्रेड की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने तीन ब्रेड लिए हैं, वाइट, ब्राउन, जो भी आपके पास ब्रेड हो वो आप ले सकते हैं। ब्रेड को आपको तोड़कर मिक्सी के जार के अंदर डाल देना है। देखिए, अक्सर ऐसा होता है कि जब हम ब्रेड खरीद कर लाते हैं तो हम सारी ब्रेड खा लेते हैं, लेकिन जो पैकेट में फर्स्ट और लास्ट ब्रेड होती है उसे कोई नहीं खाता, वो ज़्यादातर बच जाती है। तो उस ब्रेड का इस्तेमाल भी आप इस रेसिपी के लिए कर सकते हैं। अब आपको ना इन्हें बहुत अच्छे से ग्राइंड कर लेना है, ब्रेड क्रम्स तैयार कर लेने हैं। अब ये जो ब्रेड क्रम्स हैं इन्हें डाल देना है एक बोल के अंदर। ये देखिए, इस तरीके से हमने ब्रेड क्रम्स बनाए हैं। बहुत ज़्यादा मोटा भी मत रखिएगा इसे, इस तरह ब्रेड क्रम्स तैयार करने हैं। अब हम इसमें डालेंगे यहाँ पर आधा कप सूजी। सूजी मैंने बारीक वाली ली है। अगर बारीक सूजी ना हो तो मिक्सी के जार में डालकर इसे पीसकर बारीक कर लेना। अब आधा कप इसमें बेसन डाल दिया है, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है और इसमें डाल दिया है आधा चम्मच साबुत ज़ीरा, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, नमक डाल दें स्वाद अनुसार। इसमें हम डालेंगे दो पिंच हींग, हींग ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। एक चौथाई चम्मच इसमें अजवाइन डाला है। सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। अजवाइन से टेस्ट भी बढ़ेगा और अजवाइन डाइजेशन में भी हेल्पफुल होता है। सारी चीज़ें, सारे मसाले इसमें मिक्स हो चुके हैं। अब इसमें कुछ सब्जियां डालेंगे, जैसे कि बारीक कटा हुआ एक प्याज डाला है, टमाटर डाल दिया है बारीक कट करके और गाजर को भी ना बारीक कट करके डाला है। आप चाहें तो घिस कर डाल सकते हैं। अब इसमें मैंने टू टेबल स्पून बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च डाला है, दो हरी मिर्च बारीक कट करके डाल दी हैं और इसमें डाल दिया है बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। अगर आप इस रेसिपी को बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें एक से डेढ़ चम्मच के करीब नींबू का रस डालें, थोड़ा थोड़ा सा पानी डालें और बहुत अच्छे से मिक्स करके ना इसका एक डो तैयार कर लें। इसमें ना बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होगी। अच्छे से गूंद कर इस तरीके का आपको एक डो बना लेना है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, अपने हाथों को हल्का सा ऑयल लगाकर चिकना करना है और इस डो में से थोड़ा सा डो लेना है और दोनों हाथों में रखकर पहले गोल गोल बॉल बनानी है और फिर इसे थोड़ा सा हाथों से दबाकर इस तरीके से आपको इसे टिक्की का शेप देना है। तो ये देखिए, हमने टिक्की एक तैयार कर ली है और ना इसे बहुत मोटा नहीं रखेंगे, थोड़ी पतली सी टिक्की तैयार करेंगे। तो बस इसके बाद ना आपको क्या करना है, इसके ऊपर सफ़ेद तिल लगा देने हैं। दोनों ही साइड में थोड़े थोड़े सफ़ेद तिल लगा रही हूँ, जिससे नाश्ता दिखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी इसका टेस्ट बहुत बढ़ जाएगा। पहले सभी पीसेस को इस तरह बनाकर तैयार कर लें, उसके बाद इन्हें फ्राई करें। आप चाहे तो इन्हें डीप फ्राई कर सकते हैं या मेरी तरह आप इन्हें शैलो फ्राई भी कर सकते हैं।
तो यहाँ पर एक पैन में मैंने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है और इसमें ये नाश्ता मैंने डाल दिया है। एक तरफ से लगभग डेढ़ दो मिनट के लिए इसे सिकने देंगे और उसके बाद ना हम इसे पलट देंगे। ध्यान रखिएगा थोड़ी देर सिकने दें, उसके बाद ही इसे इस तरीके से पलटें। और अब ना दूसरी तरफ से भी इसे सिकने दीजिए। ये नाश्ता बनाना बहुत आसान होता है, कम समय में कम मेहनत में बहुत ही टेस्टी नाश्ता तैयार हो जाता है और इसे फ्राई होने में भी ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो यहाँ पर हमने बहुत अच्छे से इसे फ्राई कर लिया है, नाश्ता है तैयार, कलर अच्छा आ चुका है, एकदम क्रिस्पी दिखाई दे रहा है। तो बस इन्हें निकाल लेते हैं। अगर आपका कुछ टेस्टी खाने का मन कर रहा है और बहुत ज़्यादा काम नहीं फैलाना चाहते तो ये रेसिपी भाई बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि कम समय में आसानी से मज़ेदार नाश्ता तैयार हो जाता है। अब इसे आप गर्मा-गर्म सर्व करें। इसे हरी धनिया की चटनी या टमाटो सॉस किसी के साथ भी खाया जा सकता है। ये देखिए दिखने में भी बहुत ही सुंदर है और खाने में तो बहुत ही मज़ेदार है। अगर नाश्ता पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें। यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को फॉलो करें।